नमस्कार, ARISE NEWS में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
रुड़की मेन बाजार स्थित पंचायती धर्मशाला के पास आज एक पटाखा गोदाम में आग लग जाने से चार लोगों की जलकर मौत हो गई और कई लोग गंभीर रूप से झुलस गए। तेज धमाकों के साथ पटाखा गोदाम में लगी आग से आसपास अफरा तफरी मच गई। वहीं घटना की सूचना मिलते ही अग्निशमन की गाड़ियाँ तुरंत ही मौके पर पहुंची। हालाँकि कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। मिली जानकारी के अनुसार पटाखा गोदाम में करीब आधा दर्जन मजदूर पटाखा बनाने का काम कर रहे थे कि अचानक चरखी की चिंगारी से गोदाम के अंदर रखे पटाखों ने आग पकड़ ली और देखते ही देखते आग ने भयंकर रूप ले लिया, जिस कारण गोदाम के अंदर कार्य कर रहे मजदूरों को इस भयंकर आग ने अपनी चपेट में ले लिया। आसपास के लोगों ने बड़ी मुश्किल से दीवार को तोड़कर जले हुए लोगों को बाहर निकाला और मौके पर पहुँची एंबुलेंस के माध्यम से उन्हें अस्पताल पहुँचाया। उधर घटना के बाद पटाखा गोदाम के मालिक आलोक जिंदल की अचानक से तबीयत बिगड़ गई। उधर स्थानीय लोगों ने आबादी वाले क्षेत्र में चल रहे इस तरह के पटाखा गोदाम को लेकर गहरी चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि इस तरह के पटाखा गोदाम घनी आबादी वाले इलाकों में नहीं होने चाहिए। इनके घनी आबादी वाले क्षेत्र में होने से कोई भी अप्रिय घटना घटित हो सकती है, जिस पर पुलिस प्रशासन को संज्ञान लेकर उचित कार्रवाई करनी चाहिए। वहीं दूसरी ओर अनेक जनप्रतिनिधि, जिनमें मेयर गौरव गोयल, पार्षद बेबी खन्ना, नितिन त्यागी, आशीष अग्रवाल, चंद्र प्रकाश बाटा, संजीव राय, हरीश शर्मा, डॉक्टर नैयर काजमी, सचिन गुप्ता, अफजल मंगलौरी, हाजी नौसाद, विकास बंसल आदि ने मौके पर पहुंचकर घटना की जानकारी ली और पीड़ित परिवारों को ढांढस बंधाया। ARISE NEWS के लिए अर्चना सैनी की रिपोर्ट।